हाय, मैं हूं योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। सलमान खान की मूवी राधे की शूटिंग रुक गई थी कोरोना वायरस की वजह से। अब ऐसा कहा जा रहा है कि एक बार फिर शूटिंग शुरू होने जा रही है। दो अक्टूबर से शूटिंग स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि कल से, और सलमान खान भी बिल्कुल रेडी है शूटिंग करने के लिए। दीपिका पादुकोण के को एक्टर्स जिनका नाम एस, ए और आर से शुरू होता है, उनको एनसीबी की तरफ से समन भेजा जा सकता है ड्रग्स के चलते। जी हाँ, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि इन तीनों स्टार्स को समन भेजा जा सकता है, लेकिन उसके बाद ऐसा कहा जा रहा है कि ये फॉल्स न्यूज़ है। अक्षय कुमार की मूवी लक्ष्मी बॉम्ब का एक नया पोस्टर सामने आया है, जिसमें रिलीज डेट भी दी हुई है जो 9 नवंबर लिखा हुआ है। ये मूवी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने जा रही है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि क्योंकि 15 अक्टूबर से थिएटर्स खुलने जा रहे हैं, तो ऐसा भी हो सकता है कि ये मूवी थिएटर्स पर भी रिलीज हो जाए। हथरास में गैंग रेप की दर्दनाक खबर सामने आई है, जिसके चलते बॉलीवुड में कई सारे स्टार्स काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो गए हैं और जो विक्टिम थी उन्होंने भी दम तोड़ दिया है। इसी के चलते कंगना ने एक वीडियो बनाई है जहां वो सीएम से ये मांग कर रही हैं, सीएम यानी कि योगी आदित्यनाथ से ये मांग कर रही हैं इसके जो भी कल्प्रिट्स हैं उनको मौत की सज़ा सुनाई जाए। हाल ही में एनसीबी ने दीपिका पादुकोण, सारा अली खान और श्रद्धा कपूर से ड्रग्स के मामले में पूछताछ की थी। पूछताछ करते टाइम तीनों से एक ही तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे और तीनों ने सिमिलर आंसर्स दिए, जिसके बाद ये अनुमान लगाया जा सकता है कि तीनों को एक ही पर्सन ने ट्विटर किया था कि कैसे राइट आंसर्स दें। अक्षय कुमार की मूवी बेल बॉटम की शूटिंग स्कॉटलैंड में ख़त्म हो गई है। अब ऐसा कहा जा रहा है कि वो विदाउट एनी ब्रेक अपनी दूसरी मूवी की शूटिंग स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि पृथ्वीराज के लिए है। अक्षय कुमार जो अपने डिसिप्लिन के लिए माने जाते हैं और हार्डवर्क के लिए माने जाते हैं, वहीं पास में भी उनको बैक टू बैक फिल्मों की शूटिंग करते हुए देखा जा चुका है। शाहरुख खान की बेटी सुहाना खान ने हाल ही में ये रिवील किया कि काफ़ी टाइम से उनके कलर को लेकर काफ़ी लोग बहुत ट्रोल करते हैं सुहाना खान को और ये कहते हैं कि उनको लाइटनिंग थेरेपी करा लेनी चाहिए। लेकिन इसी के चलते सुहाना खान ने कहा कि मुझे अपना फेस कलर बहुत अच्छा लगता है और मैं कभी भी अपनी स्किन को और फेयर नहीं कराऊंगी। बॉलीवुड एक्ट्रेस पायल घोष ने अनुराग कश्यप पर सेक्सुअल हरासमेंट का आरोप लगाया था और अब पुलिस डिपार्टमेंट से अनुराग कश्यप को समन आया है। थर्सडे यानी कि आज अनुराग कश्यप से पूछताछ की जाएगी इस बारे में। वहीं पायल ने एक पोस्ट लिखा है जिसमें उन्होंने ये मांग की है कि काश जस्टिस मिल जाए।
मूवी 83 एक्टर साकेब ने ये रिवील किया है कि अगर आगे चल के रिया चक्रवर्ती को सुप्रीम कोर्ट से क्लीन चिट मिल जाता है तो क्या मीडिया और प्रेस उनसे माफ़ी मांगेगी इतना ज़्यादा मेंटल टॉर्चर के लिए। ये क्वेश्चन उन्होंने मीडिया वालों से उठाया है क्योंकि पहले भी उन्होंने मीडिया वालों को देखा है कि उन्होंने किस तरह रिया चक्रवर्ती को मॉब किया था। अमिताभ बच्चन सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आते हैं। हाल ही में उन्होंने एक ऐसा पोस्ट किया है जो काफ़ी ट्रेंड कर रहा है। उन्होंने ग्रीन रिबन के साथ ये ऐलान किया है कि वो एक ऑर्गन डोनर बन चुके हैं। अमिताभ बच्चन के इस पोस्ट पर उनको काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएशन मिल रही है।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट Bollywood News और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.